दोस्तों नमस्कार, आज की स्पीडिस में हम बात करने वाले हैं, जब भी हम फोन पे यूज करते हैं और ऐसे में हमारे सामने आ जाता है टेक्निकल इसू ठीक है, अब यहाँ पर हमें देखने को भी मिल लिया है, नीचे टेक्निकल इसू इट यूर बैंक, प्लीज ट्राइ आफ्टर, सेम टाइम, ठीक है, तो ऐसे में काफी लोग इने इसमें जैसे की पिन को लेकर काफी लोग गलत बता रहा हैं, कि आपके आकॉंड में दिक्कत है, तो मैं आपको चलिए बता देता हूँ कि आपके जो खाता है, उसमें किस तरीकी की दिक्कत आ रही है, ठीका, और इस दिकत को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं चलिए जान लेते हैं इस से पहले आप चैनल को कर दीज़ेगा सब्सक्राइब और आपने अभी तक यह लाइक नहीं किया तो वीडियो को इसरेट पे ठीक है देख सकते हैं यह hierarchy ठीक है तो चलिए मैं यहां पर अफडेटकर देता हूं दोबादा अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर कर लिए और उसके बाद में कि आपको दूसरी वार आपको बहुंसरी बात ऐको अपना इंट्रेट सेक लेना है कि आपको जो इंट्र Glue छेस्ट है वो सही यानि की स्पीड बगार सब कुस्षब कुस्षप सही आ रही है कि नहीं आ रही है कई बार ऐसा देखने को मिला है जब भी हमारे मौल में रिचार्ज नहीं रहता है और जो भी इंटरनेट की स्पीड है, वो समाप। हो जाती हैनिक हमारा काफी देर घर नहीं होता है और ऑपन होता है और हम उसमें पैसे ट्रांसपर या फिर बहुत सारे काम नहीं कर पाते हैं टैक है तब भी आपको इसरी प्राव्ब्लम को मिल सकती है तीसरी बदात है कि आपको अपनी आप रखना अब यह फोन पर है बोख हमारा open हो रहा है है यहां पर finger मांग रहा है तो चलिए मैं तो मैं पर अपना फिंगर लगा दिया है यहां पर हमें मिल लिया है चेक bank balance टीक है इस पर हम simply click करेंगी तो यहाँ पर मेरे तीन account है एक account है यह वाला ठीक है तो यह account पुराना हो चुका है और उसके बाद में यहाँ पर देखने को मिलिया है 3318 ठीक है मैं इस पर simply क्लिक करता हूं उसके बाद मैं यहाँ पर अपना यूपी आई पिन डाल देता हूं हो सकता है आपको जो स्क्रीन है वो ब्लैक जाने की काली दिखाई देती हो ठीक है तो चलिए मैं यहाँ पर अपना पिन तो चलिए मैंने यहाँ पर अपना पिन इंटर कर दिया है और जो बैलंस है मैं यहाँ पर इस तरीके से चेक कर सकता हूं इसी तरीके से मैं यहाँ पर अपना दूसरा अकॉंट भी यहाँ पर चेक कर सकता हूं चलिए मैं यहाँ पर भी अपना यूपी आई तो देख सकते हैं आपके सामने ही मैंने हम पर दोरा पिंड को इंटर किया ठीक है जो पहले थी प्राब्लम आ रही थी उसके प्रावलम को ठीक कर सकते हैं इसके एलावा कई वार ऐसा भी होता है कि जो बैंक के सरवर हैं वह ज्यादा ब्यस्त हो जाते हैं तब भी आपको इस तरह की प्रावलम देखने को मिलती है है तो ऐसा नहीं है कि अगर आप कोई दूसरा एपली केशन चलाते होंगे तो बहां पर भी अगर आप ऐसे ट्रांसफर करेंगे और बैंक के सरवर रडॉन होंगे या फिर बैंक के सर्वर बैस्थ होंगे ठीक है तब भी आपको इसी तरीकिंगी प्राब्लम अने आपको यहां पर समझे लेना मैंने ऊस सेटिंग निक को आप करके यहां पर देख सर्दे के येoba तो इसका मतलब है कि जो बैंक के सर्वर है वो यहां पर बेस्ता है तो आपको यहां पर कुछ सेकेंड या फिर कुछ से समय आपको वेट कर लेना है और उसके बाद में यह प्राब्लम ठीक हो जाएगी एटो मेटो ही ठीक है तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी के लिए अच्छी वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं एस वीडियो में